नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आपको बताएँगे कैसे आप गमले में मूली को उगा सकते हैं। इसके लिए आप सर्वप्रथम एक गमला लीजिए जिसकी गहराई 10 से 12 इंच के करीब हो और उसमें आप 50 परसेंट खेत की मिट्टी और 50 परसेंट सड़े हुए गोबर की खाद को ले लें। जो खेत से आप मिट्टी लेकर आए हैं उसमें से आप जितने भी खरपतवार हैं उसको निकाल दें आप अच्छी तरीके से निदाई गुड़ाई करके, और फिर उसके बाद आप उसमें 50 परसेंट गोबर की खाद को मिलाकर अच्छी तरीके से उसको मिक्स कर लें और उसको पॉट में पूरी तरीके से भर लें। और उसके बाद आप उसमें क्या करें कि जो बीज है उसका आप रोपण करेंगे। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि क्या मतलब है इसका तो पॉट में उगाने का। तो पॉट में उगाने से ये है कि आपको जो मूली या गाजर या चुकंदर जो भी मिलेगा वो पूरी तरीके से फ्रेश होगा, ऑर्गेनिक होगा। उसमें किसी भी तरीके का रासायनिक उर्वरक या फिर कीटनाशक का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, जिससे क्या है कि वो आपको शरीर के लिए फ़ायदेमंद होगा। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर लोग किचन गार्डनिंग में कर रहे हैं या फिर टेरेस गार्डनिंग में बहुत से लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। आप ये देख सकते हैं सामने मूली का बीज और गाजर और चुकंदर हमने तीनों चीज़ें एक साथ लगाई थी। इसके लिए सर्वप्रथम हमने पहले मूली को साइड साइड से लगा दिया, उसके बाद हमने इसमें चुकंदर की फसल को उसके बाद लगाया था और उसके बाद तीसरे नंबर पर हमने बीच में जो खाली स्पेस था उसमें हमने गाजर की फसल, गाजर के बीज को बोया था। इससे क्या हुआ कि ये मिक्स क्रॉपिंग है जिससे हम कम ज़मीन में ज़्यादा मतलब उगा सकते हैं फसल, वो सब्जियों को। इसके लिए देख सकते हैं आप कैसे इसमें कोई भी रासायनिक उर्वरक या फिर उसमें कीटनाशक का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसमें सिर्फ हम सिर्फ इसमें मैंने पानी का इस्तेमाल किया है और जो घर पे हमने बनाया था किचन वेस्ट से जो फर्टिलाइज़र बनाया था उसी का इस्तेमाल हमने इसमें किया है। तो दोस्तों ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक है। आज के डेट में आप देख भी सकते हैं जितने भी किसान हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है वो आप भी इस तरीके को इस्तेमाल करके घर पे ही आप मूली उगा सकते हैं। आप देखेंगे कि कैसे हमने इसका रिज़ल्ट कैसा आया है। आप भी देखिए वीडियो को अंत तक और बताइएगा कि कैसा इसका रिज़ल्ट आया हुआ है। देख सकते हैं इसमें मूली करीब इसमें हमने 12 से 14 पीस मूली हमने इसमें उगाई थी। देख सकते हैं बीच में इसमें गाजर की फसल है, चुकंदर की फसल की ग्रोथ तो कुछ अच्छी नहीं आई है, लेकिन इसमें जो गाजर है वो उसकी ग्रोथ अच्छी आई है। देखिए मूली की ग्रोथ है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, किसी भी तरीके से कम नहीं है खेतों की मूली में, और ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक है। धन्यवाद दोस्तों।